है लो फ्रेंड्सर विल्कम बैक मैं चैनल तो फ्रेंड्स आज मैं बनाने जा रहे हुं में गेहूं के आंटे का हल्वा जो कि खाने में बहुत ही टैस्टी लगता है और इसे बनाने के लिए हमने इन चीजों के लिया हुआ है जीची जों का आ सकता है में तो यहां पे यह गेहु का हटा है, यह कटोरी और यहां पे हमने चेनी भी यहां पे इतनी अएकटोरी लियो हुई है और यहां पे हमने यह दूद लिया है यहां पे धूद लिया है। यहां पे थोड़ा चाहमने जीर लिया है तो हम यहीं हमायाना शुरू करते हैं खळाई हमारी गरम हो रहे हैं कुछा कि हमारा करम हो गया इसमें हम डालेंगे जीरा जीरा को चटकने के बाद कि इसमें हम डालेंगे आंटा आंटे को लगतार चलाते हुए हम सुनारा होने तक अच्छी प्रकार से भोल लेंगे इसे की आंटे को मैंने इस तरह से देखें सुना बिलकुल सुनारा कलर का मैंने भून लिया है इसे आप जितना ही अच्छे से भूनेंगे उतना ही टेश्टिस का बढ़ना आएगा अब घी से इसमें से गी की अच्छी कुश्वबी बहुत अच्छी आ रही है अब इसमें हम डालत आपके पास अगा दूद नहीं है तो आप पाणि से घेली बना सकते हैं बहुत अच्छा बनेगा इसमें हम डालते हैं चीनी अपने पसंद से कम है ज्यादा कर सकते हैं आपको उवे ज्यादा चीनी पसंद है तो आप ज्यादा कर सकते हैं और इसमें हमेसिक साथे ड्राइपूट्स भी डाल देंगे और इन सबी चीजों को मिलाते हुए अच्छी प्रकार से पकालेंगे शुखा होने तर हलो फ्रेंड्स देखिए हल्वा मैंने बना के तयार कर लिया है देखिए बहुत टेस्टी हल्वा बना है इसमें खुस बहुत अच्छी आ रही है इसे हम गार्निश करते हैं बादाम के साथ अगर आप हर हल्वा खाके बोर हो गये हैं तो आटे का ये हल्वा बनाईए गेहूं के आटे का जो आपको बहुत टेस्टी लगेगा हेल्दी भी रहेगा जब आपके पास कम समय हो तो गयेहूं के आटे का हल्वा तुरंत बना के जड़पट से बच्चों को खिलाएं परिवार को खिलाएं सबको बहुत पसंद आएगा इस तरह से अगर बनाएंगे आप तो और फ्रेंड्स आप सब मुझे अपना प्यार ऐसे ही बनाएं रखिएगा आप सब का सपोर्ट मुझे बहुत अच्छा लगता है और मेरे वीडियो को लाश्ट तक देखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिएगा और साथ ही बगल में एक गं कमेंट जरूर करें और आपकी एक लाइक फ्रेंड्स हमें हासला देती है तो फ्रेंड्स मिलते हैं आपसे अपनी अगली वीडियो में एक अलग रेस्पी के साथ तब तक के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद